नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन की नई दुनिया में आपका स्वागत है, मैं जितेंदर कुमा जॉली, यदि आपने इस बार UP PGT भर्ती हेतु आवेदन किया है, और आप लोग एड्मिट कार्ड जारी होने का इंजार कर रहे हैं, तो आपके इंजार की घड़ियां खतम हो माद्यमिक शिच्छा सेवा चैनबोर द्वारा UP PGT भर्ती 2021 के एड्मिट कार्ड जारी कर दिये गए हैं, अधिक जनकारी के रिए वीडियो को शुरू से अंतक देखिया, ये शुरुआत करते हैं इस सम्मन में उत्तपेदेश माद्यमिक शिच्छा सेवा चैनबोर द्वारा दिनांक 7 अगस्त 2021 को एक आबस्यक सूचना अपनी वेफसाइट पर प्रकासित की गई है, जिसमें बताया गया है कि दिनांक 17 एबं 18 अगस्त 2021 को आईजित विग्यापन संक्या 2 बटे 2021 प्रवक सूचना अंकित करते हुए अपना प्रवेश्पत्र डाउनलोड कर सकते हैं, प्रवेश्पत्र डाउनलोड करने की सुविधा 18 अगस्त 2021 तक उपलब्द रहेगी। 75-98 पर संपर्क कर अपनी प्रक्षा का समाधान कर सकते हैं, यदि आप लोग एड्मिट का डाउनलोड करना चाहते हैं, तो इसकी लिए आपको जाना होगा www.upsessb.org की वेश्प्साइट पर, यदि आप लोग मोबाईल का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपको सला दी जाती है क आप अपने फोन में Google Chrome का इस्तेमाल करें, जब आप Google Chrome में इस साइट को खोलेंगे, तो आपको ये साइट कुछ इस पकार से नजर आएगी, आपको क्या करना है, कौने में बने हुए 3 dots के उपर क्लिक कर देना है, हो सकता है, ये 3 dots आपके मोबाईल में नीचे की तरफ आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, और यहाँ पर एक option दिया हुआ है, click here to download admit card, इसके उपर क्लिक करके आप लोग admit card डाउनलोड कर सकते हैं, जो notification मैंने अभी आपको दिखाया है, यदि आप उसको download करना चाहते हैं, तो इस link के उपर क्लिक करके उसको download कर सकते हैं, मैं एक admit card आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ, तो इसके लिए click here to download admit card वाले option के उपर हम click कर देते हैं, click करने के बाद में हम लोग एक नए page पर पहुंच जाएंगे, इस page पर पहुंचने के बाद में यदि यह है website आपको ठीक से खोली हुई ना दिखाई दे रही हो, तो आप आपको फिसे 3.0 के उपर किलिक करके desktop site वाले option पर टिक कर देना है, तो ये website भी आपके सामने ठीक से खुल कर आ जाएगी, अब आप लोगों को थोड़ा सा नीचे जाना है, यहाँ पर एक link दिखाई देगा, उत्तर पिदे, secondary, education, service, selection board, click here to apply, click here to apply वाले option के उपर आपको click क करने के बार में आप पुन है एक नए page पर पहुंच जाएंगे, इस page पर पहुंचने के बार में देखे, यहाँ पर site में option आ रहा है, download admit card इसके उपर आपको click कर देना है, हो सकता है, कुछ समय पस्चास site पर यहाँ पर भी एक option आ जाए, जिसमें PGT admit card download करने के बारे में कहा गया हो, तो हम क्या करते हैं, हम अभी यहाँ पर download admit card वाले option के उपर click कर लेते हैं, इसके उपर click करने के बार में हम पुन है एक नए page पर पहुंच जाएंगे, इस page पर पहुंचने के बार में हमें यहाँ पर registration number भर देना है, यहाँ पर date of birth भर देनी है, यहाँ पर gender भर दे लेता हूँ, तो दीखिए मैंने एक calculate की detail यहाँ पर भर दी है, अब मैं download admit card वाले option के उपर click कर लेता हूँ, इसके उपर click करने के बार में हमारा admit card डाउनलोड होकर आ जाएगा, तो दीखिए हमारा admit card यहाँ पर download हो गया है, आप लोग देख सकते हैं, PGT commerce का यह admit card है, तो अपने phone में PDF के रूप में save करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें उपर जाना होगा, तो यहाँ पर एक option दिखाई देगा, print admit card, हमें print admit card के उपर click कर लेना है, इसके उपर click करने के बार में हमें क्या करना है, यहाँ पर कौने में एक PDF बाला option दिखाई दे रहा है, इसके उ पर टिक करने के बार में हमारा जो यह letter है, PDF के form में convert होना प्रारम हो जाएगा, अब हम अपने phone से एक location का select करके इस admit card को download कर सकते हैं, तो download करने के लिए मैं यहाँ पर save बाले option के उपर click कर लेता हूँ, तो हमारा यह admit card इस phone में save हो गया है, इस पकार से आप लोग भी अपन admit card download कर सकते हैं, यह वीडियो आपको कैसा लगा, comment करके बताइए, यह यह वीडियो अच्छा लगा हो तो like कीजिए और अपने साथियो में share कीजिए, यह आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, और आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है, तो चैनल को subscribe करने के बाद, bell icon दबा कर all notification on कर लिजिए, ताकि हमारी आने वाली वीडियो का notification आपको मिलता रहे, फिर बिलेगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए, good bye